हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं सुप्रिया रंजन। python लेक्चर की इस सीरीज़ में आज हम देखेंगे unit one introduction variable and data types का next topic installation of Python and setting up path. Python को हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे, उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे और उसका path हम इन्वायरमेंट variables में कैसे सेट करेंगे। इन्वायरमेंट वेरिएबल क्या होता है ये भी आपको बताया जाएगा, तो हम आगे देखते हैं। हमारा पहला टॉपिक है इंस्टॉलेशन ऑफ python. इसमें हम देखेंगे कि python को हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे और उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे, तो हम आगे देखते हैं। python डाउनलोड और इंस्टॉल करने के कई स्टेप्स होंगे, तो हम साथ ही साथ थ्योरी भी देखते जाएंगे कि अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए तो आप कैसे लिख सकते हो, और साथ ही साथ उसे हम प्रैक्टिकल करके डाउनलोड भी करते जाएंगे ताकि आपके सिस्टम में python इंस्टॉल भी हो जाए और साथ ही साथ आपका थ्योरी भी कंप्लीट हो जाए, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप एग्जाम में भी अच्छे से लिख दो। तो हम देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। पहला स्टेप है select version of Python to install. पहले हम सबसे पहले python को डाउनलोड करने के पहले उसका वर्जन सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि हम कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो उसके कई सारे वर्जन्स निकलते हैं, मतलब जैसे उसमें अपडेट आता है उसका एक नया वर्जन निकाला जाता है। उसी तरीके से python में भी कोई अपडेट आता है तो उसका नया वर्जन निकाला जाता है। तो हम पहले उस वर्जन को सेलेक्ट करेंगे कि हमारा क्या नीड है और हमें कौन सा वर्जन चाहिए। तो हम इसमें पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। Python has various versions available with difference between the syntax and the working environment. Python के बहुत सारे versions available हैं, जिसमें कुछ डिफरेंस होता है उसके सिंटैक्स में और वर्किंग एनवायरनमेंट में कुछ कुछ डिफरेंसेस होते हैं, तभी तो उसके नए वर्जन निकाले जाते हैं। We need to choose the version which we want to use और नीड। तो हमें वैसे वर्जन को सेलेक्ट करना है जिसका हमें यूज हो। There are different version of Python two and three are available. अभी हमारे python 2 और python 3 के डिफरेंट डिफरेंट वर्जन अवेलेबल है, पर हमें उस वर्जन को चूज़ करना है जिसकी हमें ज़रूरत है, जिस पे हमें काम करना है। The version we need depend on what we want to do in Python. मैंने जैसे बोला कि python का वर्जन हम सेलेक्ट करते हैं वो डिपेंड करता है कि हमें आखिर उसके साथ उसके में क्या काम करना है। For example, if we are working on a project coded in Python version 2.6, इसका यहाँ पे बोला जा रहा है एग्जाम्पल लो कि जैसे कि हम python, python में हम वैसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जो हमारा python वर्जन 2.6 में कोड किया गया है, तो we probably need that version, तो हमें वही वर्जन चाहिए होगा। अगर हम कोई प्रोजेक्ट पहले से बना हुआ है और वो python 2.6 में बना हुआ है तो हमें उस पर काम करना है, तो हमें वही वर्जन चाहिए ताकि हम उस पर काम कर सकें। If we are starting a project from scratch, we have the freedom to choose. अगर हमें कोई प्रोजेक्ट बनाना है, स्क्रैच से स्टार्ट करना है, मतलब अभी हमें प्रोजेक्ट स्टार्ट ही करना है, वो प्रोजेक्ट पहले नहीं बना गया, अब जस्ट स्टार्ट करना है, तो हम हमारे पास स्वतंत्रता होती है, हमारे पास फ्रीडम होती है कि हम कोई भी वर्जन को सेलेक्ट कर सके। लेकिन अगर हम किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जो किसी पर्टिकुलर वर्जन पे निकाला गया है, तो हम उसी वर्जन पे काम कर सकते हैं। और अगर हमें प्रोजेक्ट स्क्रैच से स्टार्ट करना हो तो हम कोई भी वर्जन सेलेक्ट कर सकते हैं।
For learning to code in Python, Python two और थ्री आर रिकमेंडेड. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आपको कोड करना है, सीखना है python को, तो python टू या थ्री रिकमेंडेड होता है। तो हम आगे देखते हैं। Step two, download Python executable installer. इसमें हमें क्या करना है, python को डाउनलोड करना है, उसके इंस्टॉलर को डाउनलोड करना है। तो पहला स्टेप हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है, on the web browser in the official site of Python W W W dot Python dot O R G move to the download for for Windows section. यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप पहले वेब ब्राउज़र ओपन करो, वहाँ पे उसके ऑफिशियल साइट पे जाओ python के W W W dot Python dot O R G, और वहाँ पे आप move to the download for Windows section, Windows section के डाउनलोड वाले सेक्शन में आप जाओ। तो हम इसको करते हैं अभी। हम यहाँ python के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं, देख सकते हैं python का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे हम डाउनलोड्स में जाएंगे और यहाँ जा कर के हम windows सेक्शन में जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं समझने के लिए, हम समझेंगे। पहले हम पढ़ते हैं कि आगे क्या लिखा हुआ है। पॉइंट टू में लिखा हुआ है, search for our desired version of Python. At this time the latest Python three release is version three point ten point five, while the latest Python two release version is two point seven point eighteen. मतलब यहाँ पे हम अपना python के वर्जन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमारा python थ्री का जो लेटेस्ट वर्जन है अभी फ़िलहाल इस टाइम पे वो है थ्री पॉइंट टेन पॉइंट फाइव, और python टू का जो भी लेटेस्ट वर्जन है वो है टू पॉइंट सेवन पॉइंट एटी। थर्ड पॉइंट है, select a link to download either the Windows cross eighty six sixty four executable installer और Windows into eighty six executable installer. इसका मतलब समझिए, यहाँ पे जो लिखा हुआ है Windows into eighty six sixty four executable installer, इसका मतलब ये है कि या तो आपका सिस्टम थर्टी टू बीट का है या तो आपका सिस्टम सिक्सटी फोर बीट का है। तो उसके हिसाब से आपको वर्जन को सेलेक्ट करना है, किसी भी वर्जन के पर्टिकुलर इंस्टॉलर को सेलेक्ट करना है। और जो the download is approximately twenty five M B, मतलब अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी फाइव एम बी का ये डाउनलोड होगा। लेकिन आपको उसके उससे पहले ये सेलेक्ट करना है कि आपका सिस्टम कितने बीट का है, थर्टी टू बीट का है या फिर सिक्सटी फोर बीट का है। वो कैसे करते हैं वो भी आपको बताया जाएगा, पहले इसे पढ़ लेते हैं। Note, if our Windows installer is thirty two bit system, thirty two bit system, we need that Windows into eighty six executable installer. अगर हमारा थर्टी टू बिट सिस्टम है तो हमें Windows into eighty six executable installer चाहिए होगा। If our Windows is sixty four bit version, अगर हमारा Windows सिक्सटी फोर बिट वर्जन का है तो we need to download the Windows Eighty six sixty four executable installer. अगर हमारा windows 64 बिट का है तो हमें windows into eighty six sixty four installer को डाउनलोड करना होगा। There is nothing to worry about if we install the wrong version. अगर हम रॉन्ग वर्जन इंस्टॉल कर लेते हैं तो हमें घबराना नहीं है, क्योंकि हम इसे अनइंस्टॉल करके दोबारा नए python इंस्टॉल कर सकते हैं। We can uninstall one version of Python and install another. अगर हम गलती से कोई गलत वर्जन को डाउनलोड कर लेते हैं जो हमारे सिस्टम को मैच नहीं करता, तो घबराना नहीं है, हम उसे अनइंस्टॉल करके दूसरा python इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम ये देखते हैं कि हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारा सिस्टम कितने बिट का है, 32 बिट का है या फिर 64 बिट का है। तो ये पता करने के लिए कि हमारा सिस्टम 64 बिट का या 32 बिट का है, हम पहले सर्च बार में जाएंगे। वहाँ पे जा कर के हम सेटिंग्स सर्च करेंगे, तो हम सेटिंग्स के बाद सेटिंग्स में जाएंगे। यहाँ पे जाकर हम सिस्टम में अबाउट में जाएंगे। यहाँ पे देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है 64 bit operating system, 64 bit operating system. इसका मतलब ये है कि हमारा जो सिस्टम है वो 64 बीट का है, तो हम 64 बीट इंस्टॉलर को डाउनलोड करेंगे। तो हम वापस चलते हैं python के ऑफिशियल वेबसाइट पे और उसके अकॉर्डिंग हम अपना, अ, python सेलेक्ट करते हैं। तो हम python के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए python 3 का लेटेस्ट वर्जन है हमारा 3.10.5 और 2 का लेटेस्ट वर्जन है 2.7.18, जैसा मैंने बताया था। अब यहाँ पे देखना है कि आप कोई भी वर्जन डाउनलोड कर सकते हो, पर यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई है जो आपको ध्यान देनी है। यहाँ पे लिखा हुआ है note that Python 3.10.5 can not be used on Windows 7 और अर्लियर। इसका मतलब ये है कि अगर आपका windows 7 है या उसके पहले का कोई windows है तो उस पर आप python 3.10.5 को यूज नहीं कर सकते हो। तो किन्हीं भी लोगों का अगर windows 7 है या उसके पहले का वर्जन है तो आप ये वाला वर्जन इंस्टॉल कर सकते हो, python 3.8.10। यहाँ पे लिखा हुआ है can not be use on Windows XP और अर्लियर। अगर windows XP और उसके अर्लियर वाले पे ये नहीं चलेगा, बट windows 7 है अगर आपका तो ये चल जाएगा। तो आप windows याद रखो, windows 3.8.10 इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। इसमें घबराना नहीं है, आप कोई भी, अ, कोई भी वर्जन इंस्टॉल कर सकते हो, अ, क्योंकि आप, आपको तो अभी सीखना है ना, तो आप इसमें भी सीख सकते हो। तो आप ये भी डाउनलोड कर सकते हो अगर आपका windows 7 है या उसके पहले का वर्जन है तो। तो अभी एक और बात आती है कि हम अपना windows कैसे चेक करें कि हमारा कौन सा windows है। तो इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है, आप इस, आपको सिंपली सेटिंग्स में आना है। यहाँ पे आप आओगे सिस्टम में, अबाउट में, तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है windows 11। windows 11 यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे windows 11 लिखा हुआ है, जिसका मतलब ये है कि आपका windows 11 है। तो आप windows 10.5 इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं भी यहाँ पे windows 10.5 ही इंस्टॉल करूँगी क्योंकि मेरा यहाँ पे windows 11 है, windows 7 नहीं है, तो मैं ये वो इंस्टॉल कर सकती हूँ। तो हम आते हैं अपने python 3.10.5 के वर्जन पे। यहाँ पे हम आकर के इसको डाउनलोड कर लेते हैं क्योंकि हमारा 64 बिट सिस्टम है और हम हमारा windows 11 है, तो हम python 3.10.5 इंस्टॉल कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आकर के हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हो python यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब अपने पीपीटी पे चलते हैं, देखते हैं उसमें आगे क्या लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने स्क्रीनशॉट भी लगा दिया है। अगर आपका windows 10 या 11 है तो आप ये python 3.10.5 डाउनलोड कर सकते हो। अगर उससे पहले का वर्जन है या फिर windows 7 के पहले का वर्जन है तो आप python 3.8.10 डाउनलोड कर सकते हो। तो हम आगे देखते हैं अब। फिर है स्टेप थ्री, रन एग्जीक्यूटेबल इंस्टॉलर। जो यहाँ इसका मतलब ये है कि जब हमारा python डाउनलोड हो चुका है, जो हमने डाउनलोड कर चुके हैं अभी, उसे हमें रन करवाना हो ताकि वो इंस्टॉल हो सके। यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है run the Python installer once downloaded. जब python इंस्टॉलर डाउनलोड हो जाए तो उसे हमें रन करवाइए। In this example we have downloaded Python 3.10.5। यहाँ पे हमने 3.10.5 वर्जन डाउनलोड किया है। आप जो भी जो सा भी डाउनलोड करो उसको रन करवाइए। फिर दूसरा पॉइंट है make sure we select the install launcher for all users. यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ना install launcher for all the users. और दूसरा ऐड python 3.10 टू path, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे ऐड python 3.10 टू path. इससे हमें क्या करना है, मेक श्योर दोनों को हम सेलेक्ट कर ले, दोनों चेक बॉक्स को हम सेलेक्ट कर दे। The latter place the interpreter in the execution path. इसका मतलब ये है कि यहाँ पे इसको हम क्यों सेलेक्ट किए हैं, ताकि जो इंटरप्रेटर है वो कहाँ पे, कहाँ पे स्टोर है उसका path उसे पता हो। जब एग्जीक्यूट करना हो तो उसके path वहाँ पे जो हमारा इन्वायरमेंट वेरिएबल है उसमें सेट हो। इन्वायरमेंट वेरिएबल क्या होता है मैं थोड़ा सा ओवरव्यू देती हूँ, थोड़ा सा अच्छे से बता देती हूँ और आगे प्रैक्टिकल करके बताऊँगी। इन्वायरमेंट वेरिएबल क्या होता है, एक जगह होता है जो POPERATING SYSTEM को जितना भी डेटा नेसेसरी है या भी कोई भी एप्लीकेशन है जो एक किसी एक डेटा को बार बार यूज करता है उसको एनवायरनमेंट वेरिएबल स्टोर करके रखता है, ताकि वहाँ से उस डेटा को या फिर किसी भी path को किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के जैसे हमें बार बार कंपाइल करना हो या इंटरप्रेट करना हो तो उससे उस चीज़ को वो स्टोर करके रखता है। जैसे कि आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर, इंस्टॉल करना हो तो इंस्टॉल करने के लिए जो भी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है, जिस path पे इंस्टॉल करने का प्रोग्राम रखा गया है तो उसका path हमारे हम इन्वायरमेंट वेरिएबल को दे देते हैं ताकि उस path पे जा कर के उस कोड को वो चला सके जिससे हमारा कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो सके। तो ये तो POPERATING SYSTEM का काम है इंस्टॉल करना, तो हम उसका path इन्वायरमेंट वेरिएबल में दे करके रखते हैं। इसके बारे में आगे हम थोड़ा और देखेंगे। फिर यहाँ पे थर्ड पॉइंट है select install now the recommended installation option. फिर यहाँ पे हमें क्या करना है, इंस्टॉल नाउ जहाँ पे रिकमेंडेड ऑप्शन है उसे हमें सेलेक्ट करना है।
फिर यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, on clicking the install now the installation process start. जब हम इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करते हैं तो हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो होगा स्टार्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है the installation process will take few minute to complete and once the installation is complete is successful the following screen is display, click on close. जब हमारा इंस्टॉलेशन हो जाएगा तो हमें ये फ्लोइंग स्क्रीन जो होगा ये हमें दिखेगा, तो हमें क्या करना है, क्लोज पे क्लिक करना है। तो चलिए हम आगे ये क-, ये प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा python यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। मैंने इसे एक स्पेसिफिक फोल्डर में रखा है। आपका python जहाँ भी डाउनलोड हो वहाँ पे जा करके आप इस पर डबल क्लिक करोगे तो ये हमारा स्क्रीन खुल के आएगा। यहाँ पे हमें क्या करना है, दोनों चेक बॉक्स को टिक करना है। तो यहाँ पे पहला तो टिक वहाँ पे है ही ऑलरेडी, पर यहाँ पे क्या करना है, हमें दूसरे चेक बॉक्स को टिक करना है। उसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे इंस्टॉल नाउ पे। देख रहे हैं हमारे यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। ये कुछ टाइम लेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, डिपेंड करता है कि आपके सिस्टम का क्या एग्जीक्यूशन स्पीड है। अगर एच एस एस डी है तो ये जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा, अगर एच डी डी है तो थोड़ा टाइम लगाएगा। तो इसके लिए हम वेट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा python सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है, सेटअप वाज सक्सेसफुल। यहाँ पे हमारा python सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो हम सिंपली यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देंगे तो हमारा python यहाँ पे फाइनली इंस्टॉल हो चुका है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। तो हम आते हैं अपने पीपीटी पे। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है step 4, verify Python is install on Windows. यहाँ पे क्या करना है, हमें वेरीफाई करना है कि python windows में इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। तो हम इसके पॉइंट को पढ़ते हैं। To ensure if Python is successfully installed in our system, we should follow given step. जो हमें देखना, हमें इंश्योर रहना, हमें इंश्योर करना हो कि python सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया, हमें फॉलोइंग स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। पहला है ओपन कमांड प्रॉम्प्ट, हमें कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है। दूसरा है type Python and press enter, दूसरा है python वहाँ पे प्रेस करना है और इंटर दबाना है। The version of Python which you have suc-, installed will be display if the Python is successfully installed on your Windows. जैसे कि आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो कि हम यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, यहाँ पे python लिखा है, तो हम यहाँ पे जो वर्जन है हमारा python का वो हमें दिख जाएगा। अगर ये दिख जाता है इसका मतलब ये है कि हमारा python जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो इसे हम करके देखते हैं। तो हम आ गए हैं अपने डेस्कटॉप पे, यहाँ आकर के हम सर्च करेंगे कमांड प्रॉम्प्ट, ठीक। यहाँ पे हम राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देंगे, ठीक है। हमारा कमांड प्रॉम्प्ट खुल गया है। यहाँ पे हम टाइप करते हैं python, फिर इंटर दबाते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा रहा है python 3.10.5। यहाँ पे हमारा python का वर्जन आ गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा python जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। अब हम आते हैं अपने पीपीटी पे और देखते हैं कि नेक्स्ट स्टेप क्या लिखा हुआ है।
हमारा नेक्स्ट स्टेप है step five, verify pip is install. यहाँ पे हमें वेरीफाई करना है कि पिप इंस्टॉल है कि नहीं। पिप क्या होता है? पिप एक python का टूल होता है जिसकी मदद से आप डिफरेंट पैकेजेस, एक्सटर्नल पैकेजेस आप यहाँ पे या एक्सटर्नल मॉड्यूल्स यहाँ पे, एक्सटर्नल लाइब्रेरीज यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हो python के अंदर। तो पिप एक वेरी पावरफुल टूल होता है और यूजफुल टूल होता है जिसके हेल्प से हम एक्सटर्नल मॉड्यूल, पैकेजेस, लाइब्रेरी को python में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे पढ़ते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। Pip is a powerful package management system for Python software packages. यहाँ पे लिखा है Pip is a powerful package management system for Python software packages, मतलब python के सॉफ्टवेयर पैकेजेस हो गए, जैसे कि मॉड्यूल्स, लाइब्रेरी हो गई, उसके लिए एक पिप एक पावरफुल पैकेज मैनेजमेंट सिस्टम है। Thus make sure that we have it install. तो हमें मेक श्योर करना है कि हमारा पिप जो है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो इसके लिए हम फॉलोइंग स्टेप देखते हैं। To verify if pip was installed, we follow this given step. पहला है open the start menu and type CMD. यहाँ पे सेम CMD हमें खोलना है। Select the command prompt application, command prompt मतलब CMD ही खोलना है हमें। वहाँ पे हमें इंटर करना है ये command pip hyphen capital V। ये कैपिटल V है, ध्यान देना स्मॉल v नहीं है, कैपिटल V है। पिप हाइफन कैपिटल V हमें यहाँ पे कंसोल में हमें टाइप करना है। If pip was successfully installed, we should see the following output. अगर पिप सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका होगा तो हमें ये यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये पे हमें ये दिखेगा। ठीक है, तो हम देखते हैं इसको प्रैक्टिकल करके। तो अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे आ चुके हैं। सेम हमें यहाँ पे सर्च करना है, CMD को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। फिर यहाँ पे हमें लिखना है पिप, ध्यान दीजिएगा पिप हाइफन कैपिटल वी, क्या लिखना है, कैपिटल वी, फिर एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमारा पिप का वर्जन आ गया है, पिप 22.0.4। इसका मतलब ये है कि हमारा पिप भी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो हम आते हैं अपने पीपीटी पे और देखते हैं कि हमें क्या नेक्स्ट स्टेप करना है। तो हम अपने पीपीटी पे आ चुके हैं। फिर हमारा सेटिंग अप path, इसका मतलब ये है कि हमारा python सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है, पिप भी इंस्टॉल हो चुका है, मैंने चेक भी कर लिया कंसोल पे जा करके। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है सेटिंग अप path, उसमें हम देखते हैं कि हमें क्या करना है और कैसे करना है। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, हम पहले उसे पढ़ते हैं। Setting up path in Python, before starting working with Python a specific path is set. देखिए python में वर्क करने के पहले एक स्पेसिफिक path को सेट करना पड़ता है। Python program and executable code can reside in any directory of our system. Python program और उसका एग्जीक्यूटेबल कोड जो होता है वो हमारे computer में किसी भी डायरेक्टरी में हो सकता है। Therefore, operating system provide a specific search path that index the directory operating system should search the executable code. तो हम इसलिए क्या करते हैं, OPERATING SYSTEM को उसका path प्रोवाइड करते हैं ताकि जब हमें python प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना हो तो python कहाँ पे हमारे सिस्टम में है, कहाँ पे किस डायरेक्टरी में है, उसका path हम OPERATING SYSTEM को दे दें ताकि एग्जीक्यूशन के टाइम में वो उसे इंडेक्स कर सके ईजिली। इस कारण से हम इसका python का path सेट करते हैं एनवायरनमेंट वेरिएबल में, ताकि उस path में OPERATING SYSTEM जा करके उस path से python के कोड को ईजिली एग्जीक्यूट कर सके। वहाँ पे python, वहाँ से python को फैच करके, उस path से python को फैच करके हमारा जो कोड हम लिखेंगे उसे एग्जीक्यूट करवा सके। दूसरा है the path is set in environment variable of my computer properties. देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है path जो हमारा रहता है वो एनवायरनमेंट वेरिएबल में सेट होता है, एनवायरनमेंट variables में सेट होता है, ये मैंने आपको बताया। फिर to set the path follows the step. Path को सेट करने के लिए हम फॉलो, मतलब कुछ स्टेप्स होंगे उसे हम फॉलो करें। पहला स्टेप है click on setting system about. Same हमें सेटिंग्स में जाना है, सिस्टम में जाना है, फिर अबाउट में जाना है। In this device specification we can see advance system setting, click on it. यहाँ पे हमें सेटिंग्स में जाना है, सिस्टम में जाना है, फिर वहाँ पे अबाउट में जा कर के डिवाइस स्पेसिफिकेशन में हम देख सकते हैं एडवांस सिस्टम सेटिंग्स, यहाँ पे हमें जाना है। तो हम इसे प्रैक्टिकल करते हैं, बट यहाँ पे एक नोट लिखा हुआ है, note in windows 10 and windows 11। अगर आपका windows 10 है, अगर windows 11 है तो आपको ये दिख जाएगा, ये सेम टू सेम यहाँ पे सेटिंग्स दिख जाएगा। पर अगर आपका उसके पहले का windows है तो उसमें एडवांस सिस्टम सेटिंग्स को ढूँढने के लिए कुछ और स्टेप करने होते हैं। तो अगर आपका windows 10 11 नहीं है तो आप कमेंट कर सकते हो वीडियो के नीचे, तो आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। फिलहाल हम windows 10 और 11 वालों के लिए ये करके देखते हैं, इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो हम अपने डेस्कटॉप पे आ चुके हैं, यहाँ पे जा करके हम सेटिंग्स में जाएंगे, सिस्टम में जाएंगे, सिस्टम में जा करके अबाउट में जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो एडवांस सिस्टम सेटिंग्स का दिख रहा है, एडवांस सिस्टम सेटिंग, इस पे बोला गया है क्लिक करने के लिए, तो हम क्लिक कर देते हैं। ठीक, ये आ गया। अब हम आगे पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। Step 2, click on environment variable tab in advance category. Advance category के अंदर हमें एनवायरनमेंट वेरिएबल टैब पे क्लिक करना है, तो हम करते हैं। तो हम अपने सिस्टम प्रॉपर्टीज में आ चुके हैं, यहाँ पे हमें एनवायरनमेंट वेरिएबल पे क्लिक करना है, तो हम इसे क्लिक करते हैं। ठीक, ये खुल गया। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। Step 3, click on new tab for user variables. User variables में हमें न्यू टैब, न्यू टैब पे क्लिक करना है। यूजर variables में हमें न्यू टैब पे क्लिक करना है, तो हम करते हैं। हम अपने यूजर variables में आ चुके हैं, यहाँ पे हम न्यू टैब पे क्लिक करते हैं, तो ये फ्लोइंग विंडो यहाँ पे ओपन होता है। फिर हम आगे देखते हैं क्या करना है। स्टेप 4 यहाँ पे दिया हुआ है write path in variable name. यहाँ पे हमें वेरिएबल नेम में हमें क्या टाइप करना है, हमें path टाइप करना है, तो हम इसको करते हैं। तो हम इस स्क्रीन पे आ चुके हैं, यहाँ पे हमें path टाइप करना है, तो हम path यहाँ पे टाइप करते हैं। ठीक, अब हम नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। हमारा स्टेप 5 है copy the path of Python folder. In my case it's this, this is, this is the path. तो हमें क्या करना है, जो हाँ, जहाँ पे भी आपका python डाउनलोड हुआ है, जहाँ पे भी इंस्टॉल हुआ है, उसके path को यहाँ पे हमें कॉपी करना है। तो आप देख सकते हो कि आपके सिस्टम में कहाँ पे इंस्टॉल हुआ है, पर जनरली सी ड्राइव में यूज़र के अंदर आपका जो यूज़र नेम होगा सिस्टम का, उसके अंदर ऐप डेटा के अंदर, लोकल प्रोग्राम के अंदर, python के अंदर, python थ्री टेन जो भी हम, अगर आपने python ten point five three point ten point five install किया तो आपका जनरली path यही होगा, लेकिन फिर मे भी डिफरेंस हो सकता है। तो आप देख सकते हो कि आपका python फोल्डर कहाँ पे है। मेरे केस में ये है तो मैं इस लोकेशन पे जाती हूँ और वहाँ जा कर के path को कॉपी कर। तो अपने windows स्क्रीन में आ चुके हैं, हमें windows सी में जाना है, यहाँ जा कर के यूज़र में जाना है, फिर यहाँ पे जाके आपका कोई भी सिस्टम, आपका सिस्टम का जो भी नेम होगा आपको यहाँ दिख जाएगा, वो आपको उसमें जाना है। फिर यहाँ पे हमें ऐप डेटा में जाना है। यहाँ पे ऐप डेटा क्या है, एक हिडन फोल्डर है। तो हिडन फोल्डर को इनेबल करने के लिए हम क्या करते हैं, व्यूज़ में जाते हैं, फिर यहाँ पे शो में जाएंगे, यहाँ पे जाकर के हिडन आइटम को इनेबल कर देंगे, तो हमारा जो हिडन फोल्डर है वो दिख जाएगा, मतलब ऐप डेटा नाम का फोल्डर आपको दिख जाएगा। मेरा इनेबल है तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करती हूँ। इसके बाद मुझे लोकल में जाना है, लोकल में जाकर के मुझे प्रोग्राम्स में जाना है, यहाँ पे python में जाना है और देखिए यहाँ पे python 3.10 हमारा फोल्डर है, इसको ओपन कर लेते हैं। तो हम python जहाँ पे हमारा इंस्टॉल है उस path पे आ चुके हैं। तो सिंपली हमें इसका path कॉपी करना है, तो मैं इस पर क्लिक करती हूँ, या कुछ इस तरह का हो जाएगा। कंट्रोल सी यहाँ पे दबाऊंगी तो ये path हमारा कॉपी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्या करना है, अपने पीपीटी पे आते हैं और देखते हैं। फिर हमारा step six, paste path of Python and variable value, then click okay. Variable value में जो मैंने हमने path कॉपी किया था उसे यहाँ पे पेस्ट कर देना और ओके पे क्लिक करना है। तो हम करते हैं, तो हम इस स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे सिंपली हमें जाना है, कंट्रोल we करेंगे तो हमारा path क्या होगा, यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। फिर हम ओके पे क्लिक कर देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे path हमारा सेट हो गया। अब हम देखते हैं आगे क्या करना है। फिर हमारा स्टेप सेवन है क्लिक ऑन ओके बटन, तो हमें ओके बटन पे क्लिक करना है। फिर हमारा स्टेप एट है क्लिक ऑन ओके बटन, फिर से हमें ओके बटन पे क्लिक करना है। तो हम इतना कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो हम इस स्क्रीन पे आ चुके हैं, हम सिंपली यहाँ पे ओके करते हैं और फिर यहाँ पे ओके कर देते हैं, तो हमारा क्या होगा, path सेट हो जाएगा। अब हम आगे देखते हैं, अपने पीपीटी पे आते हैं। By setting up this path up, we can execute Python script like python script.py. <clears throat> यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो हम path सेट किए हैं उसके उस कारण से जो python के किसी भी फाइल को एग्जीक्यूट करना हो तो सिंपली वहाँ पे हम python script.py लिख सकते हैं इंस्टेड इसके। इतने लंबे path लिखने के अलावा हम सिर्फ ये लिख सकते हैं, तो ये तो ज़्यादा है, अच्छा है। We can see it is clear and more manageable. <clears throat> देख सकते हैं यहाँ पे ये क्या है, बिल्कुल क्लियर है, इससे ज़्यादा तो सिंपल ही है, इससे ज़्यादा मैनेजेबल भी है। तो हम जब python के फाइल को एग्जीक्यूट करवाना हो तो सिंपली हम ये लिख सकते हैं इंस्टेड ऑफ ये। तुम्हारा path जो है सेट हो चुका है। अब ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये ये क्या है, ये क्या क्यों लिखेंगे हम, कहाँ लिखेंगे, कब लिखेंगे, तो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि हम क्यों लिखेंगे, क्या लिखेंगे और कहाँ लिखेंगे। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले, कोई भी वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और साथ ही साथ आप इसे इंस्टॉल करोगे, डाउनलोड करोगे और path भी सेट करोगे। अगर आप ये कर लेते हो तो आप कमेंट में थम्स अप करोगे या फिर WhatsApp group में आप थम्स अप करोगे, पक्का से करना ताकि मुझे लगे कि हाँ आप लोग भी साथ ही साथ पढ़ रहे हो। तो आप थम्स अप कहीं भी करोगे, चाहे यहाँ पे YouTube कमेंट में करो या फिर आप किसी भी WhatsApp group में हो तो वहाँ पे आप कर सकते हो।
अगर आपको WhatsApp GROUP में ज्वाइन होना है तो आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, तो आप WhatsApp GROUP में ज्वाइन हो जाओगे। इसके लिए आप अपना नाम और college का नाम बता देना इस नंबर पर मैसेज करके, तो आप WhatsApp GROUP में आपको ऐड कर दिया जाएगा। जितने भी लोग WhatsApp GROUP में ऐड है वो ज़रूर से थम्स अप करना, PYTHON इंस्टॉल करके और path सेट करके ज़रूर से थम्स अप करना। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बाय।